CUET के एग्जाम्स फाइनली ओवर हो चुके हैं। लास्ट एग्जाम हमारा ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मे का रखा गया था। इसके बाद NTA ने फर्दर स्टेप जो आप लोगों के आने वाले हैं, यानी कि प्रॉपर उन्होंने आप लोगों को बता दिया कि भाई अब नेक्स्ट स्टेप्स क्या होने वाले हैं एक नोटिफिकेशन के थ्रू। और इसमें भी स्पेसिफिकली उन्होंने डेट मेंशन नहीं करी गई है, क्योंकि भाई ये चीज़ें क्या है आगे पीछे हो जाती हैं, तो इस वजह से भी स्पेसिफिक डेट्स नहीं आई है। इसके लिए आप लोगों को सेपरेट इंटीमेशन मिलेगा कि अब जो ऑब्जेक्शन रेज होंगे और Final Result मिलेगा उसके लिए क्या क्या स्टेप्स होने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पे आप लोगों का जो है NTA ने आज ही नोटिफिकेशन रिलीज कराया और बेसिकली बहुत लंबा चौड़ा नोटिफिकेशन था। इसके अंदर उन्होंने बताया कि भाई कितने स्टूडेंट्स ने एग्जाम दिए, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ, हाइब्रिड टेस्ट हुआ, 2022 से हम अपना एग्जाम कंडक्ट कराते आ रहे हैं और पूरी उन्होंने गाथा अपने लिख दिया कि भाई हम कितने जो है एग्जाम कंडक्ट कराने में एक्सपर्ट है। तो अब नीचे इन्होंने जो दिया है सबसे लास्ट में उन्होंने ये बोला कि भाई एग्जाम तो आप लोगों का सक्सेसफुली एंड स्मूथली हो गया है, है ना, ये तो सबको पता है कि कितना स्मूथली हुआ। तो यहाँ पे आप लोगों के पास जो है नीचे दिया गया है कि भाई अब आप लोगों को अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है, आप लोगों की जो ओएमआर शीट थी उसको ये अपलोड करके स्कैन कॉपी को और उसको आप चैलेंज कर सकते हैं कि भाई मेरा कौन सा क्वेश्चन सही था। यानी कि आप लोगों को अभी एक प्रोविजनल Answer key दी जाएगी, क्वेश्चन पेपर अपलोड कर दिया जाएगा, उसके बाद आपकी scan copy of OMR sheet भी जो है अपलोड कर दी जाएंगी। उसके बाद आपको चैलेंज करने का मौका दिया जाएगा कि भाई आप लोग चैलेंज कर सकते हो कि हमने कोई गलत क्वेश्चन अपलोड करा है या फिर आपकी तरफ से कोई गलती हुई है और आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो उस चीज़ को, तो उसके लिए आप यहाँ पे चैलेंज कर सकते हैं। और चैलेंज करने के बाद उस पर एक फीडबैक होगा और रिजल्ट फाइनल आप लोगों को बनाया जाएगा। फिर आप लोगों की सहमति के साथ, यानी कि जब आप अपना भाई, अ, सेटिस्फाई हो जाओगे कि हाँ भाई मेरा ऑब्जेक्शन हुआ था वो क्लियर हो गया है, उसके बाद आप लोगों का जो है रिजल्ट अनाउंस होगा फाइनल यूजी 2024 के लिए। अभी क्या है भाई इस चीज़ के अंदर अभी जो है आप लोगों को बस डेट्स देना बाकी रह गया है, तो इसके लिए एक प्रॉपर नोटिफिकेशन आएगा। अभी स्टूडेंट सोच रहे होंगे भाई चैलेंजेस कब रेज होंगे, तो अभी आप लोगों का लास्ट एग्जाम जस्ट ओवर हुआ है, तो नेक्स्ट स्टेप आप लोगों का क्या होने वाला है, प्रोविजनल Answer key आप लोगों की आएगी। प्रोविजनल Answer key के बाद आप लोगों को ऑब्जेक्शन रेज करने का मौका दिया जाएगा। उस ऑब्जेक्शन के बेसिस पे आप लोगों का CUET का फाइनल जो है आप लोगों को आंसर मिल जाएगा। Then उसके बेसिस पे आप लोगों का रिजल्ट जो है आप लोगों को दे दिया जाएगा। तो ये NTA का पूरा प्लान है आगे के लिए जो आप लोगों को फॉलो करना पड़ेगा। अभी स्पेसिफिक डेट्स नहीं है, प्रॉपर नोटिफिकेशन आएगी, जैसे ये वाला नोटिस आया वैसे ही NTA का नोटिस आएगा और उसमें आप लोगों को सारी चीज़ें मिलने वाली है। और ऐसी अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए, हम आप लोगों को प्रॉपर अपडेट कर ही रहे हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी का एडमिशन प्रोसेस हो चाहे आईपी यूनिवर्सिटी का एडमिशन प्रोसेस हो, ए टू जेड इन्फॉर्मेशन आप लोगों को चैनल में मिल ही रही है और I hope आप लोगों को कंटेंट भी अच्छा लग ही रहा होगा। तो जल्दी जल्दी से भाई वीडियो को कर दो लाइक और चैनल को कर लो सब्सक्राइब। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye, take care, thank you so much.